Three, two, one.
आज हम बनाएँगे रेडीमेड स्टाइल में पैंट की कटिंग। तो किस तरीके से हमने पैंट की कटिंग करनी है उसको हम देखते हैं। तो जो फोल्डेड साइड है वो हमने सामने रखनी है और जो खुली साइड है वो अपनी तरफ़ रखनी है। और चार फोल्ड में कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके जो साइड में हमारे कॉर्नर में ये इस तरीके से होता है, इसे हम यहाँ पर एक सीधी लाइन कर लेंगे, जिससे कि हमारे कपड़े की कटिंग हम जब भी करें तो सीधी हो। इस तरीके से मैंने पूरी एक लाइन को ड्रॉ कर दिया है, वो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और उसके बाद हमने ऊपर से अपने नेफे के लिए जिसमें हम इलास्टिक लगाएँगे, ढाई इंच हम ऊपर से छोड़ देंगे। ये हमने ढाई इंच छोड़ना है और उसके बाद इसको पूरी लाइन को हम स्केल से सीधी कर देंगे, जिससे कि जब हम इसका मेजर करेंगे तो हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरीके से मैं लाइन को सीधा कर लूँगी। अब आप देख सकते हैं लाइन हमने सीधी कर ली है और जितना भी हमें हिप्स की एरिया मतलब अपना मेजर रखना है उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे नाप लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से मैं अपने मेजर के अकॉर्डिंग रख रही हूँ और आप जितना आपका यहाँ पे का साइज़ है आप उस हिसाब से रखेंगे। मैं इसमें इस तरीके से यहाँ पर इसकी कटिंग करूँगी कि जो हम इसमें से अपना आसन की एरिया निकालेंगे वो भी हम खुली वाली साइड से निकालेंगे जो हमने अपनी साइड को रखा हुआ है, और फोल्डेड साइड से हम इसमें पॉकेट बनाएँगे, बंद वाली साइड से हम इसमें पॉकेट बनाएँगे। और मैंने आसन की जो लंबाई है वो तेरह इंच रखी है और तेरह ही इंच इसके ऊपर की मैंने ये लंबाई रखी हुई है। अब इस तेरह इंच हम आसन से ठीक नीचे भी नाप करेंगे और इसी में हमने यहाँ पर देखे इस डॉट को इस तरीके से मिला देना है। आई I mean कि एक हम बॉक्स रेडी करेंगे। अब इस तरीके से इसे हमने पूरा एक स्क्वायर बॉक्स बना देना है। अब आप देख सकते हैं हमने क्रॉच एरिया भी निकाल दी अपने ढाई इंच पे, तेरह इंच का हमने आसन भी रख लिया है। अब हम इसकी लेंगे लंबाई। लंबाई हमने जितनी भी रखनी है, मैं यहाँ पर साढ़े छत्तीस की लेंथ इसमें बनाऊँगी और दो इंच मैंने एक्स्ट्रा नीचे को फोल्ड करने के लिए निशान लगा दिया है इस तरीके से। अब जो हमने ऊपर से ये डॉट डॉट किए थे इन्हें हम पूरा नीचे तक मिला देंगे। अगर आप इस तरीके से बॉक्स बना के कटिंग करेंगे तो जो हमारी पैंट की फिटिंग है वो बहुत ही अच्छी आएगी और इसमें हमें पॉकेट बनाने में भी बहुत ही ईजी होगा। तो इस तरीके से हमने अपनी स्केल को उठाना है जो पैंट वाली होती है और इस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं आप लाइन को ड्रॉ कर देना है। ये हमारी जो आसन वाली है वहाँ से हमने इस तरीके से मेजर कर लिया है। अब हम अपने जो नीचे मोहरी की लंबाई होती है उसे रखेंगे। आप मोहरी अपने अकॉर्डिंग रखिए, मैं यहाँ पे साढ़े छः रख रही हूँ। साढ़े छः में दो इंच या एक इंच आप इस तरीके से बड़ा करके रखेंगे और इस तरीके से फिर स्केल को रखते हुए इस साइड से भी हमने इस तरीके से निशान लगाना है। तो आप देख सकते हैं बॉक्स बनाने का कितना फ़ायदा होता है। ईज़िली हमें बिल्कुल पता चल जाता है कि हमने कहाँ से कहाँ तक उसको रखना है।
अब हम इस साइड से पॉकेट लगाएँगे। जब हम इसमें इलास्टिक लगाएँगे तो इसे मोड़ेंगे इस तरीके से और यहाँ से ये इतनी फिट बैठेगा कि दो इंच हमने, डेढ़ इंच हम ऊपर छोड़ेंगे और आधा इंच हम फिर गैप रखेंगे। और इसको, इसके बाद हमने जितनी भी हमारी इधर की चौड़ाई होगी वो हम पूरी ले लेंगे क्योंकि ज़्यादा है नहीं, पॉकेट बनने के लिए काफ़ी है। और छः इंच हम नीचे को रखेंगे जो हम अपनी खुली हुई एरिया रखेंगे पॉकेट के बीच में। यहाँ पे से यहाँ पर तक जो हम सिक्स इंच की इसकी यहाँ पर लेंथ खुली हुई रखेंगे, इसमें हम सिलाई नहीं लगाएँगे, बीच में हमारी खुली हुई एरिया रहेगी इसे हाथ डालने के लिए। तो इस तरीके से और नीचे को आप पॉकेट की लंबाई कितनी भी बढ़ा सकते हैं, मतलब कि आप जैसे मैंने अभी यहाँ पे छः इंच रखा है तो छः के बाद आप नीचे को चार इंच, तीन इंच या पाँच इंच इस तरीके से हम नीचे को गहराई पॉकेट की बढ़ा लेंगे। तो आप इसे किसी भी शेप में पॉकेट को बना सकते हैं। आप चाहें अगर आपको इस तरीके से बनाने में दिक्कत होती है सर्कल या गोल वाली, तो आप सीधे सीधे स्क्वायर में ही इसे लेंगे, मतलब कि सीधे फ्लैट इस तरीके से, और कटिंग बिना किए हुए भी इस तरीके से कटिंग कर देंगे। लेकिन अब देखिए मैंने ऊपर से थोड़ा सा इसको कर्व ले रखा है और इस तरीके से हमारे जो पॉकेट है इसमें आसानी से चले जाएगी और इस तरीके से हमारी पॉकेट इसी में बन जाएगी, हमें एक्स्ट्रा अलग से पॉकेट नहीं लगानी है। अब आप देख सकते हैं तो इस तरीके से मेरी कटिंग कंप्लीट हुई और अब मैं जहाँ पे मैंने निशान लगाया हुआ था वहीं पे मैं इस तरीके से कटिंग कर लूँगी। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने कटिंग करी है और इसमें ही हमारी पॉकेट भी बन करके रेडी हो चुकी है। और अब आप देख लीजिए ऊपर से मैंने इन्हें अलग कर लिया है और इसे हम सिलेंगे इस तरीके से, आसन से आसन को मिलाते हुए सिलाई कंप्लीट कर लेंगे।